Hi friend, welcome back to my channel और मैं हूँ Sakhi garden. तो आज मैं ले चलती हूँ अपने गार्डन की ओर और, और आज मैंने गार्डन में क्या देखा वो मैं आपको बताने वाली हूँ। एक्चुअली मैं गार्डन के अंदर एंटर मैंने किया तो मैं दंग रह गई और बहुत खुश हुई। आज मैंने देखा जा कर के कि मेरे गार्डन में एक छोटा सा प्लांट निकला है और बहुत प्यारा, जिस प्लांट के लिए मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरे गार्डन में निकल आएगा, ये अपने आप निकला है। और ये टोटल एक मेडिसिनल प्लांट है, इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत ज़्यादा है। ये बहुत अच्छा प्लांट होता है दूधी का। वैसे तो गांव में लोग जिस बकरी के दूध नहीं होता है ना, तो इसकी घास खिलाते हैं जिससे कि उसके बहुत ज़्यादा दूध होने लग जाए। लेकिन दूधी दो प्रकार की होती है, ये हमारी ग्रीन पत्तियों में है और एक रेड कलर की जो लाल कलर की पत्तियाँ होती हैं ना वो। तो ऐसे दूधी दो दो प्रकार की होती है, बट दोनों के मेडिसिनल वैल्यू दोनों की बराबर होती है, दोनों बराबर प्रॉपर्टीज होती हैं और बहुत बढ़िया है ये। तो इसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है। तो ठीक है फ्रेंड, अगर आपको Sakhi garden की गार्डनिंग पसंद आती है, Sakhi garden चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और वीडियो को फुल वॉच करें। वैसे तो फ्रेंड आपका सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिल रहा है और अगर कोई न्यू फ्रेंड है जो वॉचिंग करते हैं, विजिट करते हैं, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें विद वेल के साथ, जिससे कि मेरी आने वाली जो वीडियो हो वो आप तक आसानी से पहुंच जाए। तो मैं इसकी आपको वैल्यू बताती हूँ, इसकी वैल्यू क्या है। ये डायबिटीज़ में बहुत रामबाण इलाज है इसका। और अगर आपको खूनी पेचिस होती हैं, जैसे दस्त लग जाते हैं ना, अगर खूनी पेचिस हो रही हैं तो आप इस दूधी को, दूधी बहुत कमाल की चीज़ है, बहुत कमाल करती है ये। तो जिनको खूनी पेचिस की शिकायत है या खून ज़्यादा निकल रहा है, खून यानी रक्तस्राव ज़्यादा हो रहा है, तो दूधी को सुखा कर पाउडर बना लें और थोड़ी सी फिटकरी मिला लें, उसको आप लें, यानी उसका सेवन करें तो आपकी ब्लीडिंग, आपकी पेचिस बिल्कुल करके आराम मिल जाएगा उसमें। और अगर जिसकी नक्सीर की शिकायत हो, जैसे नक्सीर फूट जाती है ना, तो जैसे बच्चे होते हैं तमाम एकदम अचानक बैठे होते हैं, नाक से खून आना शुरू हो जाता है, तो उसके लिए दूधी बहुत रामबाण इलाज है इसका। ये बहुत गुणकारी है। इसके लिए दूधी को पीस कर पाउडर बना लें और उसमें थोड़ी मिश्री मिलाकर सुबह शाम खाएं, तो उससे क्या है, आपकी नक्सीर जो फूट जाती है, खून नाक से आना बहना बंद हो जाएगा, है ना। बहुत कमाल की चीज़। जिनको बहुत कमजोरी है उसके लिए दूधी का उपयोग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसको आप करीब 100 ग्राम दूधी आप ले लें और बड़ी इलायची जो होती है ना उसको ले लें, दोनों को मिलाकर बराबर मात्रा में पीस लें और सुबह शाम एक एक चम्मच लें दूध के साथ। इससे आपको जो धातु रोग होता है ना, जिससे वाइट वाटर जो जिसके डिस्चार्ज होता है, जिसको सफ़ेद प्रदर भी कहते हैं, तो उसको आप लें, उसमें आपको बहुत लाभ होगा, है ना। बहुत कमाल की।
दूधी, नाम कितना प्यारा है। और इसकी जड़ से लेकर के लिप्स तक, फ्लावर तक सभी टोटल मेडिसिनल प्लांट है ये। इसके अंदर बहुत ज़्यादा मेडिसिनल, बहुत ज़्यादा वैल्यू है इसकी। तो क्यों ना ये वैसे भी पता है आप कभी जाएंगे ना रोड के साइड कहीं पर भी आपको ये इसका प्लांट आपको मिल जाएगा, तो आप कहीं से भी आप ले आएँ, अपने गमले में डाल लें। वैसे भी इसको अगर डेली आप मॉर्निंग में डेली पाँच पत्ते खाते हैं तो आपकी जो आजकल डायबिटीज़ है ना, करीब हंड्रेड में नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों में है। तो इसकी डेली आप पाँच पत्ती लें तो उसको आपको डायबिटीज़ में भी आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो पर डे अपनी रूटीन में इसको डाल लें और रूटीन में इसको डेली खाएं तो घर में आसानी से लग जाती है, आप लगा सकते हैं, है ना। तो ठीक है फ्रेंड, अब मैं चलती हूँ, फिर आपके साथ मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए Sakhi garden को इजाज़त दें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। फिर मिलती हूँ, बाय, टेक केयर।